आज हम लोग राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2015 विज्ञान विषय का हल प्रश्न पत्र देखेंगे। आए, पहला प्रश्न, दीवार घड़ी के पेंडुलम की गति है, यह है इसका उत्तर आवर्त गति। जब कोई वस्तु अपने पथ को निश्चित समयांतराल पर दोहराती है तो आवर्ती गति कहलाती है। दीवार घड़ी का पेंडुलम अपने पथ को बार बार दोहराता है, इसलिए आवर्त गति है। अगला प्रश्न, नीचे की ओर गिरते पिंड की गतिज ऊर्जा, इसका उत्तर होगा ये गतिज ऊर्जा बढ़ती है। जब कोई वस्तु ऊपर रोके रखी जाती है तो उसकी स्थिति विशेष के कारण उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है, और जब वहां से छोड़ दिया जाता है, नीचे गिरने लगती है, तो उसकी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा के रूप में बदलने लगती है और वह गतिज ऊर्जा बढ़ने लगती है, स्थितिज ऊर्जा कम होने लगती है। लेकिन किसी भी स्थान पर स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों का योग समान रहता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी के लिए प्राकृतिक उपग्रह है। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है। ध्वनि की चाल सबसे अधिक ठोस में होती है। इसका उत्तर ठोस में, ठोस से कम द्रव में, सबसे कम गैस में और निर्वात में ध्वनि का संचरण होता ही नहीं है। अगला प्रश्न, बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? इसका उत्तर टंगस्टन। अगला प्रश्न, एक वस्तु 10 सेकंड में 500 बार दोलन करता है तो वस्तु की आवृत्ति होगी। हम आवृत्ति की परिभाषा से जानते हैं कि एक सेकंड में कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। यहाँ 10 सेकंड में 500 कंपन, तो एक सेकंड में 50 कंपन, तो इसका उत्तर होगा 50 दोलन पर सेकंड। दोलन पर सेकंड को हर्ट्ज भी कहते हैं। अगला प्रश्न, एक कार दक्षिण पूर्व दिशा में जा रही है, कार पर कार्यकारी घर्षण बल की दिशा क्या होगी? यहाँ इस प्रश्न का उत्तर पहले हम इस फिगर से देखेंगे। यहाँ कार, ये कार है पीले रंग की जो दक्षिण पूर्व की दिशा में जा रही है, और हम जानते हैं कि संपर्क तल पर विपरीत दिशा में घर्षण बल लगता है और यह विपरीत दिशा होगी, यहां देखें उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम। तो इसका उत्तर ये होगा उत्तर पश्चिम। अगला प्रश्न, इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है एक ब्राउजर। इंटरनेट एक्सप्लोरर एक ब्राउजर होता है। अगला प्रश्न, एक समतल दर्पण पर आपाती किरण एवं परावर्तित किरण के बीच में 80 अंश का कोण बनता है। समतल दर्पण पर आपतन कोण का मान होगा। यहाँ चित्र से देखें, यह आपती किरण है और यह परावर्तित किरण है, दोनों के बीच में 80 अंश का कोण बनता है। यहाँ देखें, अर्थात आपतन कोण धन परावर्तन कोण बराबर 80 अंश। और हम जानते हैं कि आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं, इसलिए आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण बराबर 80 बटा दो बराबर 40 डिग्री। इसका उत्तर होगा 40 डिग्री। आप आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों का मान होगा। अगला प्रश्न, कैंची उत्तोलक है। कैंची प्रथम प्रकार के उत्तोलक है जिसमें और एफर्ट किनारों पर होता है, फलक्रम मध्य में होता है। अगला प्रश्न, सोलर कुकर में प्रयुक्त दर्पण होता है। सोलर कुकर में प्रयुक्त दर्पण अवतल दर्पण होता है। अगला, यदि किसी चालक के सिरों के विभवांतर 12 वोल्ट तथा उसमें प्रवाहित धारा 2 एम्पियर हो तो चालक का प्रतिरोध, हम जानते हैं कि प्रतिरोध R बराबर V अपॉन I। यहाँ V 12 वोल्ट है और I भी 12 वोल्ट 12 बटा दो, इस तरह से 6 ओम, इसका उत्तर 6 ओम होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन अचुंबकीय पदार्थ है? निकिल, लोहा, कोबाल्ट, ये तीनों चुंबकीय हैं, अचुंबकीय सोना है। अगला प्रश्न, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? इसका उत्तर एल्युमिनियम। अगला प्रश्न, किस धातु में तन्यता का गुण नहीं है? इसका उत्तर जिंक। तन्यता क्या है? किसी ठोस पदार्थ के तनाव डालने पर खींचकर उसका आकार बदल जाना, अगर बदल जाने की क्षमता है तो तन्यता के गुण कहलाता है। और तन्य, तन्य धातु द्वारा आसानी से तार खींचा जा सकता है और अतन्य धातु को खींचने पर टूट जाता है। अगला प्रश्न, कार्बन का क्रिस्टलीय अपर रूप है।
हीरा। कार्बन के तीन क्रिस्टलीय अपररूप हैं, हीरा, ग्रेफाइट और फ्लोरीन। अगला प्रश्न, शुष्क बर्फ है। शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है। यह सामान्य वायुमंडलीय दाब तथा 78.7 अंश सेंटीग्रेड तापमान पर सीधे ठोस से गैस में परिवर्तित हो जाता है। इसका उपयोग भोजन परिरक्षण तथा प्रशीतक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र सी ए ओ एच ट्वाइस। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी गैस वायुमंडल में नहीं है? इसमें क्लोरीन गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती, जबकि नाइट्रोजन, हीलियम, आर्गन वायुमंडल में उपस्थित हैं। अगला प्रश्न, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारक है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन और नमी लोहे की जंग लगने का मुख्य कारण होता है। और लोहे पर जमी भूरी परत जो होती है आयरन ऑक्साइड बनने के कारण होती है। अगला प्रश्न, पी टू ओ फाइव में फास्फोरस की संयोजकता है। इसका उत्तर पाँच है। यहाँ देखें पी टू ओ फाइव जिसकी संयोजकता उसके ऊपर लिख दी जाती है, संयोजकता उस तत्व के ऊपर लिख दी जाएगी। ऑक्सीजन की संयोजकता दो और फास्फोरस की संयोजकता पाँच और तिरछे गुणा किया कर दिया जाता है। तो P ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीजन के पाँच परमाणु और फास्फोरस के दो परमाणु संयोजकता के अनुसार जुड़ जाते हैं। इस तरह से पी टू ओ फाइव में फास्फोरस की संयोजकता पाँच है। अगला प्रश्न, जैविक खाद है गोबर, पशु पक्षियों के मलमूत्र, शरीर अवशेष तथा फसलों, उद्योगों के उत्पादों के विघटन से निर्मित पदार्थ को जैविक खाद कहते हैं। अगला सवाल, रक्त जमने में सहायक है प्लेटलेट्स कणिकाएं। अगला प्रश्न, केल्विन पैमाने पर शून्य अंश सेंटीग्रेड बराबर है दो सौ तिहत्तर केल्विन के और सौ अंश सेंटीग्रेड तीन सौ तिहत्तर केल्विन के। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किसका अत्यधिक प्रयोग ओजोन क्षरण का कारक है? ये सी एफ सी एस जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस कहलाती है। अगला प्रश्न, बैटरी बनाने में किस अम्ल का प्रयोग होता है? बैटरी बनाने में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग होता है।
इसका व्यापारिक नाम गंधक अम्ल भी कहते हैं। इसको एच टू एस ओ फोर से लिखा जाता है, एच टू एस ओ फोर। अगला, जल में घुलनशील विटामिन है। जल में जो भी विटामिन नहीं घुलते उनका नाम है एडेक, ए डी ई और के। इस तरह से जल में घुलनशील विटामिन, इसमें विटामिन बी है। अगला प्रश्न, किसकी कमी से घेघा रोग होता है? इसका उत्तर आयोडीन। अगला प्रश्न, कूटपाद पाया जाता है अमीबा में, जो एक उसकी जंतु है, और कूट का अर्थ होता है नकली, पाद होता है पैर, नकली पैर ये चलन में कार्य करता है, साथ साथ भोजन पकड़ने में भी काम करता है। अगला प्रश्न, एच आई वी से एच आई वी संबंधित है एड्स से, जो एक वायरस है, एच आई वी एक वायरस है जो इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर देती है। अगला प्रश्न, पैकेट का दूध संरक्षित किया जाता है, इसका उत्तर होता है पाश्चुरीकरण द्वारा। पाश्चुरीकरण भोजन तथा भोज्य पदार्थों को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए एक निश्चित ताप तक गर्म किया जाता है। इसके पश्चात इसे जल्द ही ठंडा कर दिया जाता है, जिससे इसमें उपस्थित सूक्ष्म जीवाणु शीघ्रता से नष्ट हो जाते हैं। इस विधि का, पाश्चुरीकरण विधि का खोज लुई पाश्चर ने किया था। अगला प्रश्न, स्फिग्मोमैनोमीटर से नापते हैं, यह रुधिर दाब नापते हैं, जबकि स्टेथोस्कोप से स्पंदन की दर, हृदय स्पंदन की दर नापते हैं। पत्तियों में भोजन किस रूप में एकत्रित होता है? पत्तियों में भोजन स्टार्च के रूप में एकत्रित होता है।